Welcome students, आज का टॉपिक है fractions, specially comparing and ordering fractions. Fractions को आपस में कैसे कंपेयर किया जाए और एक ऑर्डर में कैसे जमाया जाए, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट या लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। चलिए सबसे पहले देखते हैं किस तरह के fractions. If two or more fractions have the same denominator, अगर Fractions का डिनोमिनेटर सेम है तब हम कैसे कंपेयर करें? ये तो बहुत ही आसान है। अगर डिनोमिनेटर सेम है, जैसे वन बाय सिक्स और फाइव बाय सिक्स, ये देखो वन बाय सिक्स और फाइव बाय सिक्स, यहाँ दोनों ही Fractions में डिनोमिनेटर सेम है, यानी total number of whole part same है, सिक्स है। तो यहाँ न्यूमरेटर से कंपेयर करेंगे, वन और फाइव, इन दोनों में से कौन बड़ा है? फाइव। जो न्यूमरेटर बड़ा है वही फ्रैक्शन भी बड़ा हो जाएगा। It means five by six बड़ा हो जाएगा वन बाय सिक्स से। इस तरीके से लिख सकते हैं ये वाला साइन लगा के, one by six is less than five by six, one by six five by six से छोटा है, या हम कह सकते हैं five by six one by six से बड़ा है। तो जब डिनोमिनेटर सेम होता है Fractions को कंपेयर करना भी बहुत इजी होता है। अब देखिए दो फ्रैक्शन मैंने लिए हैं, यहाँ नंबर लाइन पे मैंने शो किए हैं Fractions फोर बाय फाइव और फोर बाय टेन। एक बार दोनों Fractions को ऑब्जर्व करिए, दोनों में क्या सेम है? न्यूमरेटर। यहाँ पे न्यूमरेटर फोर है और फोर बाय टेन में भी न्यूमरेटर फोर है, तो कौन सा फ्रैक्शन बड़ा होगा? अगर न्यूमरेटर सेम है तो क्या बड़ा डिनोमिनेटर वाला फ्रैक्शन बड़ा होगा? नहीं, यहाँ उल्टा होता है। आप ध्यान से देखो नंबर लाइन पे जीरो टू वन और ये भी जीरो टू वन, यहाँ डिनोमिनेटर टेन है तो टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड है ये नंबर लाइन, और यहाँ डिनोमिनेटर फाइव है तो फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड है, और fourth part five, four by five का मतलब फोर्थ पार्ट तक शेडेड करें तो one two three four, four part shaded किए, और इधर भी फोर पार्ट शेडेड किए, one two three four, four by ten. अब आप देखो, खुद ही देखो, जीरो से वन तक का सेम नंबर लाइन है ये, लेकिन फोर बाय टेन यहीं तक आ रहा है और फोर बाय फाइव इतना आगे तक जा रहा है। इसका मतलब फोर बाय फाइव बड़ा है। तो यानी क्या मतलब निकला कि अगर न्यूमरेटर सेम है तो जिसका डिनोमिनेटर छोटा होता है वो फ्रैक्शन बड़ा होता है। यानी हम कह सकते हैं कि फोर बाय फाइव बड़ा है, ग्रेटर है फोर बाय टेन से, राइट? ऐसा हमने क्यों कहा? न्यूमरेटर तो सेम है पर डिनोमिनेटर को देख के ही हम बता सकते हैं, जिसका डिनोमिनेटर छोटा है वो फ्रैक्शन बड़ा होता है और जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होता है वो फ्रैक्शन छोटा होता है। चलिए कुछ क्वेश्चंस करें। ये देखिए फोर बाय नाइन और सेवन बाय नाइन। अब देखिए यहाँ डिनोमिनेटर सेम है दोनों का, यहाँ भी नाइन है और यहाँ भी नाइन है, तो हमें सिर्फ न्यूमरेटर देखना है और जो न्यूमरेटर बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा, यानी इन दोनों में सेवन बाय नाइन बड़ा है और फोर बाय नाइन छोटा है, तो ये साइन आ गया। एक और क्वेश्चन देखिए, one by eight, one by twenty one. अब यहाँ देखिए, यहाँ न्यूमरेटर सेम है लेकिन डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो जो डिनोमिनेटर छोटा होगा वो फ्रैक्शन बड़ा होगा, यानी वन बाय एट बड़ा फ्रैक्शन हो जाएगा क्योंकि एट ट्वेंटी वन से छोटा है। एक और देखें, ये देखिए one by four, one by five, numerator same है, डिनोमिनेटर यहाँ फोर है, यहाँ फाइव है, तो जो डिनोमिनेटर छोटा है वो फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा, यानी वन बाय फोर बड़ा होगा। अब हम ऐसे Fractions को कंपेयर करेंगे जिनके डिनोमिनेटर सेम नहीं है और ना ही न्यूमरेटर सेम है, तो हमें क्या करना होगा? तब हम इक्विवेलेंट Fractions बनाएंगे। किसकी हेल्प से बनाएंगे? एलसीएम की हेल्प से। देखिए कैसे करते हैं इसको, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है। फाइव बाय सेवन और थ्री बाय फोर्टीन, इन दोनों Fractions को कंपेयर करना है। कंपेयर करने के लिए देखिए ना तो इनके डिनोमिनेटर सेम है, इसका डिनोमिनेटर सेवन है, इसका फोर्टीन है, न्यूमरेटर भी सेम नहीं है, न्यूमरेटर यहाँ फाइव है, यहाँ थ्री है, तो हम सिर्फ देख कर के तो कंपेयर नहीं कर सकते। अब हम यहाँ निकालेंगे एलसीएम। एलसीएम निकाला जाता है डिनोमिनेटर का। यहाँ डिनोमिनेटर सेवन है और यहाँ फोर्टीन है, तो यहाँ साइड में मैं एलसीएम निकालूंगी सेवन और फोर्टीन का। एलसीएम के लिए कॉमन डिवीजन मेथड यूज कर रही हूँ, अगर आप भूल गए हैं तो एलसीएम वाला वीडियो देख लीजिए दोबारा। सेवन और फोर्टीन, सेवन और फोर्टीन का कॉमन डिवाइजर क्या होगा? सेवन। तो सेवन से मैंने दोनों में डिवाइड लगाया, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। अब क्या वन और टू का कोई कॉमन डिवाइजर है? नहीं है, तो हम यहीं रुक जाएंगे। और एलसीएम क्या होता है? Product of these divisors and remaining numbers. तो प्रोडक्ट किस किस का? सेवन का और टू का, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन आ गया एलसीएम। अब हमें क्या करना है? हमें कंपेयर करने के लिए जरूरी है कि डिनोमिनेटर सेम हो जाएं, तो हम यहाँ एक डिनोमिनेटर तो 14 पहले से है, 3 बाय फोर्टीन का डिनोमिनेटर 14 ही है, लेकिन 5 बाय सेवन का डिनोमिनेटर 14 नहीं है। तो हम 5 बाय सेवन का ऐसा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनाएंगे जिसका डिनोमिनेटर 14 हो। तो देखिए 7 को किससे मल्टीप्लाई किया जाए कि वो 14 बन जाए, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। और इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में हमें क्या करना होता है, जिस नंबर से हम डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हैं उसी नंबर से हमें न्यूमरेटर को भी करना होता है। अगर हमने 7 को 14 बनाने के लिए 2 से मल्टीप्लाई किया है डिनोमिनेटर में, तो न्यूमरेटर में भी हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये आ जाएगा फाइव टू ज़ा टेन। तो फाइव बाय सेवन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बन गया टेन बाय फोर्टीन। बस अब हम आराम से कंपेयर कर सकते हैं क्योंकि ये फाइव बाय सेवन कन्वर्ट हो गया टेन बाय फोर्टीन में और ये थ्री बाय फोर्टीन तो एज इट इज है ही। अब दोनों डिनोमिनेटर 14 है, अब सिर्फ न्यूमरेटर देख के ही आप बता सकते हो कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है। 10 और 3 न्यूमरेटर है, 10 बड़ा होता है 3 से, इसीलिए टेन बाय फोर्टीन बड़ा है थ्री बाय फोर्टीन से। और टेन बाय फोर्टीन किसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था, फाइव बाय सेवन का, इसका मतलब फाइव बाय सेवन बड़ा है। एक और क्वेश्चन करते हैं, ये देखिए नाइन बाय टेन और फाइव बाय सिक्स। अब यहाँ पे भी देखिए ना तो न्यूमरेटर सेम है ना डिनोमिनेटर सेम है, तो एलसीएम निकालते हैं डिनोमिनेटर्स का। डिनोमिनेटर्स है टेन और सिक्स, यहाँ एलसीएम निकालेंगे। कॉमन फैक्टर क्या है टेन और सिक्स का, टू, तो हम टू से डिवाइड करेंगे, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब थ्री और फाइव तो प्राइम नंबर है, इनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा, इसीलिए हम यहाँ रुक जाएंगे और एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम होता है डिवाइजर, कॉमन डिवाइजर और ये बचे हुए नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन। तो एलसीएम हो जाएगा two multiply by five multiply by three, यानी कि थर्टी। अब हमें इन दोनों डिनोमिनेटर्स को बनाना है थर्टी। तो पहले लेते हैं नाइन बाय टेन और इसको थर्टी बनाते हैं। तो टेन को थर्टी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री से। अब क्योंकि डिनोमिनेटर में थ्री से मल्टीप्लाई किया है, न्यूमरेटर में भी उसी नंबर से करेंगे। नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो बन गया ट्वेंटी सेवन बाय थर्टी। तो नाइन बाय टेन कन्वर्ट हो गया ट्वेंटी सेवन बाय थर्टी में। अब फाइव बाय सिक्स में भी डिनोमिनेटर को थर्टी बनाएंगे, तो कैसे, सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि थर्टी बन जाए, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो न्यूमरेटर में भी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, बन गया ट्वेंटी फाइव बाय थर्टी। अब देखिए दोनों के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या बन गए, नाइन बाय टेन का ट्वेंटी सेवन बाय थर्टी और फाइव बाय सिक्स का ट्वेंटी फाइव बाय थर्टी। चलिए दोनों को कंपेयर करें, क्योंकि अब दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए हैं। न्यूमरेटर से हम आसानी से कंपेयर कर सकते हैं, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी फाइव क्या बड़ा है, ट्वेंटी सेवन, इसलिए ट्वेंटी सेवन बाय थर्टी बड़ा है 25 बाय थर्टी से। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि 9 बाय टेन बड़ा है 5 बाय सिक्स से। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, सिक्स बाय सेवन और वन। अब यहाँ वन है, वन तो होल नंबर है, हम तो यहाँ Fractions का कंपैरिजन कर रहे हैं, तो हम क्या करें, हम इस वन को फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख सकते हैं वन बाय वन। तो ये हमारा हो गया सिक्स बाय सेवन और वन बाय वन बन गया फ्रैक्शन। अब यहाँ देखिए सेवन और वन डिनोमिनेटर्स डिफरेंट हैं, सिक्स और वन न्यूमरेटर्स भी डिफरेंट है, यानी हमें एलसीएम निकालना होगा डिनोमिनेटर्स का। सेवन और वन का एलसीएम सेवन ही होता है। आपको पता है क्यों? क्योंकि सेवन और वन आपस में को प्राइम्स हैं, दोनों का कॉमन फैक्टर वन ही है, उसके अलावा कुछ नहीं। तो जब कॉमन फैक्टर वन ही होता है किन्हीं भी दो नंबर का, तो एलसीएम उन दोनों का प्रोडक्ट होता है। तो सेवन वन जा सेवन, तो यहाँ एलसीएम हो गया सेवन। अब सिक्स बाय सेवन में तो ऑलरेडी डिनोमिनेटर सेवन है, तो इस वन बाय वन को भी सेवन बना दें, यहाँ पे भी डिनोमिनेटर सेवन बना देते हैं। सेवन बनाने के लिए सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, वन सेवन जा सेवन, वन सेवन जा सेवन, बन गया सेवन बाय सेवन। अब कंपेयर हो सकता है easily, six by seven, seven by seven, denominator seven हो गए, यहाँ न्यूमरेटर सिक्स है, यहाँ सेवन है, तो कौन सा बड़ा है? ये वाला न्यूमरेटर, इसका मतलब सेवन बाय सेवन बड़ा है सिक्स बाय सेवन से। या हम ये भी कह सकते हैं कि ये वन बड़ा है सिक्स बाय सेवन से। अब देखिए ascending order, ascending order का मतलब मैंने आपको पहले भी समझाया था, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, जैसे वन, वन से बड़ा टू, फिर थ्री, फिर फोर, है ना। अगर थोड़े लार्ज नंबर लें तो इस तरह से बताया था, 213 से बड़ा है 230, फिर 245, फिर 277, फिर 291। इट मीन्स स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट, ये होता है ascending order, स्टेयर्स चढ़ना। यही ascending order Fractions में भी बनाया जा सकता है। कैसे देखते हैं। अब देखिए कैसे ascending order में अरेंज किया जाता है। ये आपके चार Fractions गिवन है, five by twelve, three by four, nine by sixteen, seven by eight. अब देखिए इनको ascending order में अरेंज करना है, इसका मतलब हमें ये पता करना होगा चारों में से सबसे छोटा कौन है, उससे बड़ा कौन है, उससे बड़ा कौन है और सबसे बड़ा कौन है।
तो यहाँ हमें कंपेयर करने की ज़रूरत है और कंपेयर करने के लिए अगर डिनोमिनेटर सेम होता तब तो आप आसानी से न्यूमरेटर से कंपेयर कर सकते थे, पर यहाँ ना तो न्यूमरेटर सेम है ना डिनोमिनेटर सेम है, तो हमें एलसीएम निकालना होगा डिनोमिनेटर्स का। अब यहाँ डिनोमिनेटर क्या क्या है, 12, 4, 16, 8। तो यहाँ साइड में एलसीएम निकालेंगे 12, 4, 16 और 8 का। 12 को, 4 को, 16 को और 8 को, इन चारों का कॉमन डिवाइजर देखते हैं क्या है। क्या 2 चारों का कॉमन डिवाइजर है? है। 2 से सब में डिवाइड जाता है तो 2 से डिवाइड कर देंगे। 2 सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट। अब देखिए 6 2 8 4, इन चारों में भी 2 से डिवाइड जाता है पूरा पूरा। हाँ, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर। अब देखिए, अब चारों का कॉमन डिवाइजर तो नहीं है, पर किन्हीं दो नंबरों का है। हाँ, 2 और 4 का कॉमन डिवाइजर है और वो है 2, तो 2 से डिवाइड कर देते हैं। 3 एज इट इज उतारेंगे, 1 एज इट इज लिखेंगे, 4 में 2 से डिवाइड करेंगे, 2 टू ज़ा फोर आ गया, और इस 2 में भी करेंगे तो 2 वन ज़ा आ गया। अब किसी भी दो नंबर का भी कोई कॉमन डिवाइजर नहीं है क्योंकि 3 और 2 तो प्राइम है, बाकी 1 लिखा हुआ है, तो हम एलसीएम निकाल लेंगे। एलसीएम होता है प्रोडक्ट इन कॉमन डिवाइजर्स का और रिमेनिंग नंबर्स का, यानी 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 3, तो एलसीएम आ गया 48। 48 यहाँ पे है एलसीएम। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, हमें इन सारे Fractions का ऐसा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिनका डिनोमिनेटर 48 हो। तो पहले मैं लेती हूँ 5 बाय ट्वेल्व। 5 बाय ट्वेल्व में इस डिनोमिनेटर 12 को 48 बनाने के लिए हमें किससे मल्टीप्लाई करना होगा, 4 से। अब क्योंकि डिनोमिनेटर में 4 से मल्टीप्लाई किया है तो न्यूमरेटर में भी करना होगा। 5 फोर ज़ा ट्वेंटी बन गया इक्विवेलेंट फ्रैक्शन 20 बाय 48। अब हम 3 बाय फोर का बनाएंगे। 4 में किससे मल्टीप्लाई करें कि 48 हो जाए, 12 से। 4 ट्वेल्व ज़ा फोर्टी एट, तो 12 से ही हमें न्यूमरेटर में भी करना होगा। 3 ट्वेल्व ज़ा थर्टी सिक्स। इसी तरह से नाइन बाय सिक्सटीन लिया हमने थर्ड फ्रैक्शन। इस 16 का 48 बनाने के लिए 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ा, तो न्यूमरेटर में भी 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन बन गया इक्विवेलेंट फ्रैक्शन 27 बाय 48। अब हम लेंगे ये फोर्थ वाला फ्रैक्शन सेवन बाय एट। एट का 48 कैसे बनता है, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, जब हम 8 को 6 से मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि हमने डिनोमिनेटर में भी 6 से किया है तो न्यूमरेटर में भी 6 से करो। सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू बन गया फ्रैक्शन 42 बाय 48। अब देखिए ये चारों Fractions का डिनोमिनेटर सेम है, अब आप इजीली बता सकते हो सिर्फ न्यूमरेटर को देख के कि कौन सा सबसे छोटा है और कौन सा उससे बड़ा और फिर उससे बड़ा। तो सबसे छोटा न्यूमरेटर है 20, it means 20 by 48 सबसे छोटा फ्रैक्शन है, उससे बड़ा 27 बाय 48, उससे बड़ा 36 बाय 48 और सबसे बड़ा 42 बाय 48। ये देखिए, अब इनके ओरिजिनल Fractions लिख दें। 20 बाय 48 किसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था? 5 बाय 12 का, तो इसके नीचे 5 बाय 12 लिख दीजिए। 27 बाय 48 किसका फ्रैक्शन था? 9 बाय 16 का, तो इसके नीचे 9 बाय 16 लिख दीजिए। इसी तरह से 36 बाय 48 किसका था? 3 बाय 4 का, तो 30 इसके नीचे आ जाएगा 3 बाय 4 और 42 बाय 48 के नीचे आ जाएगा 7 बाय 8। तो ये है आपका ascending order, smallest to largest. अच्छा, descending order क्या होता है? descending order मतलब लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। स्टेयरकेस उतरना, छोटे से बड़ा होता है ascending order और बड़े से छोटे क्रम में लिखने को कहते हैं descending order, यानी 4 3 2 1, ये है आपका descending order. इधर देखिए थोड़े बड़े नंबर्स में 291 से छोटा 277, उससे छोटा 245, उससे छोटा 230 और सबसे छोटा 213। ये है descending ऑर्डर्स। ये नंबर्स का descending ऑर्डर्स था। अब हम Fractions का descending order भी सीखेंगे। देखिए descending order के लिए ये रहा आपका question, one by two, three by four, two by five. अब देखिए न्यूमरेटर्स भी डिफरेंट है और डिनोमिनेटर्स भी डिफरेंट है, तो Fractions कंपेयर करने के लिए हमें एलसीएम निकालना होगा और एलसीएम हमेशा डिनोमिनेटर्स का निकाला जाता है। डिनोमिनेटर्स हैं 2 4 5, तो एलसीएम निकालते हैं 2 4 5। इन तीनों का कोई एक कॉमन डिवाइजर तो नहीं है, लेकिन किन्हीं दो नंबर का चेक करते हैं। 2 और 4 का एक कॉमन डिवाइजर है 2, तो 2 से डिवाइड कर देते हैं, 2 वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर और 5 एज इट इज उतार देते हैं। अब देखिए 2 और 5 प्राइम नंबर आ गए और ये तो 1 है, यानी अब कोई कॉमन डिवाइजर नहीं है, किन्हीं दो का भी नहीं, तो हम यहीं रुक जाएँगे। एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम होता है इस तरफ के नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन और ये रिमेनिंग नंबर्स का, यानी 2 multiply by 2 multiply by 5, it means 20। तो अब एलसीएम आ गया। एलसीएम आते से ही हमें हर फ्रैक्शन का ऐसा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर ये एलसीएम हो, यानी 20 हो। तो पहले हम लेते हैं 1 बाय 2। 1 बाय 2 में डिनोमिनेटर 2 का 20 करने के लिए 10 से मल्टीप्लाई किया। अब क्योंकि डिनोमिनेटर में 10 से मल्टीप्लाई किया है तो न्यूमरेटर में भी कर दो। 1 टेन ज़ा बन गया 10 बाय 20। इसी तरह से थ्री बाय फोर लेते हैं, इसमें भी फोर का ट्वेंटी बनाना है तो फोर को फाइव से मल्टीप्लाई किया। अब जब डिनोमिनेटर में किया है फाइव से तो न्यूमरेटर में भी करो, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन बन गया फिफ्टीन बाय ट्वेंटी। इसी तरह से two by five third fraction है, इसमें भी फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी हो गया। अब क्योंकि फोर से मल्टीप्लाई किया है ट्वेंटी बनाने के लिए तो ऊपर भी करिए न्यूमरेटर में टू फोर ज़ा एट। बस अब तीनों के डिनोमिनेटर देखिए ट्वेंटी हो गए। अब हम इनके न्यूमरेटर को देख के इजीली कंपेयर कर सकते हैं। डिसेंडिंग में हम सबसे पहले देखते हैं सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा न्यूमरेटर है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन बाय ट्वेंटी हो गया आपका सबसे बड़ा फ्रैक्शन, उससे छोटा टेन बाय ट्वेंटी और सबसे छोटा एट बाय ट्वेंटी। ये देखिए ये है descending order. इनके ओरिजिनल फ्रैक्शन लिख दीजिए इनके नीचे, फिफ्टीन बाय ट्वेंटी के नीचे आ जाएगा three by four, ten by twenty के नीचे आ जाएगा वन बाय टू और एट बाय ट्वेंटी के नीचे आ जाएगा टू बाय फाइव। तो ये हो गया आपका descending order. करते हैं एक word problem. Pamela has three recipes for a cake, each of which needs different amount of flour. Recipe A needs three by four cups, recipe B needs two by three cups, C needs four by five cups. Which recipe needs most of the flour and which needs the least? इसका मतलब वर्ड प्रॉब्लम जब भी आए आप पहले उसे समझिए कि एक्चुअली में वो प्रॉब्लम है क्या। पामेला के पास थ्री रेसिपीज हैं केक की जिसमें अलग-अलग अमाउंट डलता है आटे का। रेसिपी ए में डलता है थ्री बाय फोर कप आटा, बी में डलता है two by three cup, C में डलता है फोर बाय फाइव कप। किस रेसिपी में सबसे ज़्यादा आटा डलता है और किसमें सबसे कम, यानी हमें कंपेयर करना है किस किस चीज़ को। देखिए recipe A, recipe B, recipe C, तीनों में कितना कितना आटा डलता है वो लिखा हमने एज अ स्टेटमेंट। Then तीन फ्रैक्शन है यहाँ पे, three by four, two by three, four by five, तीनों को कंपेयर कर लें। कंपेयर करने के लिए देखिए डिनोमिनेटर्स अलग हैं, न्यूमरेटर्स भी अलग हैं, यानी हम निकालेंगे एलसीएम। एलसीएम हमेशा निकलता है डिनोमिनेटर्स का, फोर, थ्री और फाइव का एलसीएम निकलेगा। फोर, थ्री, फाइव, ये तीनों नंबर्स एक बार देखिए, इन तीनों का क्या कोई कॉमन डिवाइजर है? नहीं है। क्या किन्हीं दो का भी कोई कॉमन डिवाइजर है? नहीं, यानी ये तीनों आपस में को प्राइम्स हैं और को प्राइम्स का एलसीएम तो बहुत आसान है, सिर्फ तीन नंबर को कर दीजिए multiply, four multiply by three multiply by five, यानी सिक्सटी, एलसीएम हो गया सिक्सटी।
अब हमें क्या करना है कंपेयर करने के लिए? तीनों डिनोमिनेटर्स को 60 बनाना है, यानी ऐसे इक्विवेलेंट Fractions में कन्वर्ट करना है इन तीनों Fractions को कि उनका डिनोमिनेटर 60 हो। ये तो बहुत आसान है। थ्री बाय फोर को लेते हैं सबसे पहले, और 4 को 60 कैसे बनाएंगे? 4 में अगर आप 15 का मल्टीप्लाई करोगे तो वो 60 बन जाएगा। अब क्योंकि आपने डिनोमिनेटर में 15 से मल्टीप्लाई किया है तो न्यूमरेटर में भी करिए। थ्री फिफ्टीन ज़ा फोर्टी फाइव। इसी तरह से टू बाय थ्री, थ्री को 60 बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करना होगा? 20 से। थ्री ट्वेंटी ज़ा सिक्सटी। अब क्योंकि डिनोमिनेटर में 20 से किया है तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का रूल कहता है न्यूमरेटर में भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करो। टू ट्वेंटी ज़ा फोर्टी बन गया फोर्टी बाय सिक्सटी। इसी तरह फोर बाय फाइव, फाइव को 60 बनाना है तो 12 से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव ट्वेल्व ज़ा सिक्सटी। सेम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, डिनोमिनेटर में 12 से किया है तो न्यूमरेटर में भी कर दो, तो फोर ट्वेल्व ज़ा फोर्टी एट बन गया। तीनों के ऐसे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आ गए जिनका डिनोमिनेटर 60 है। अब आप इजीली कंपेयर कर सकते हो। जरा यहाँ ध्यान से देखो, सबसे ज्यादा कौन सा है, यानी सबसे बड़ा फ्रैक्शन कौन सा है? सिर्फ न्यूमरेटर देखिए, 45, 40, 48, यानी 48 सबसे बड़ा है। 48 बाई 60 सबसे बड़ा फ्रैक्शन है, उससे छोटा 45 बाई 60 है और सबसे छोटा 40 बाई 60 है। जरा इनके ओरिजिनल Fractions भी लिख दें। 48 बाई 60 किसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था? 4 बाय 5 का, तो मैंने इसके नीचे लिख दिया 4 बाय 5। 45 बाय 60 किसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था? 3 बाय 4 का, तो मैंने यहाँ 3 बाय 4 लिख दिया। 40 बाय 60 किसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था? 2 बाय 3 का, तो यहाँ लिख दिया 2 बाय 3। अब आप इजीली बता सकते हो कि कौन सा फ्रैक्शन सबसे बड़ा है और कौन सा सबसे छोटा। सबसे बड़ा फ्रैक्शन है 4 बाय 5, यानी 4 बाय 5 कप सबसे ज्यादा है इसमें आटा। इट मीन्स रेसिपी सी को सबसे ज्यादा आटे की जरूरत है। और सबसे छोटा फ्रैक्शन कौन सा है? 2 बाय 3, यानी रेसिपी बी, रेसिपी बी को सबसे कम आटे की जरूरत है। Very simple. तो बच्चों प्रैक्टिस करो, फ्रैक्शन बहुत आसान टॉपिक है। कुछ ही बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसा कि मैंने कहा ए बी सी डी है Fractions की, proper, improper, mixed number, equivalent fraction, LCM निकाल के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, बस इतना आ गया तो आप फ्रैक्शन में कुछ भी कर सकते हो और बहुत आसानी से कर सकते हो, लेकिन प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप लोग करोगे उतना ही अच्छे से आप उस कंसेप्ट को समझ पाओगे। So do practice. Bye bye.